और देवी के 32 नामों को कैसे बोलेंगे, कैसे प्रयोग करेंगे। देखिए, सामान्यतः मैं हमेशा कहता हूं और हर व्यक्ति से कहता हूं कि दोनों समय पूजा करनी चाहिए, सुबह भी और शाम को भी। नवरात्रि में तो आप करते ही हैं, लेकिन सामान्य जीवन में भी सुबह शाम दोनों समय पूजा करनी चाहिए। दोनों वेला पूजा के समय देवी के सामने इन 32 नामों को पढ़ना चाहिए। हर नाम एक सिद्ध मंत्र है। हर नाम को ठीक से कहें और देवी का स्मरण करें। जो भी नाम आप लेते हैं, जैसे आपने कहा दुर्गा, तो आप आराम से लेंगे, जल्दीबाजी में नहीं, एक एक शब्द पर परफेक्ट जोर देंगे, एक एक नाम बिल्कुल सही से बोलेंगे और उसके बाद देवी का स्मरण करेंगे, देवी को याद करेंगे। मात्र इन नामों का उच्चारण करने से ही आपको संपूर्ण पूजा का फल प्राप्त होगा। आप सुबह शाम अपने पूजा स्थान पे बैठें, देवी के सामने एक दीपक जला लें और उसके बाद 32 बार सुबह नाम लें, 32 नाम एक साथ लें और शाम को 32 नाम एक साथ लें, लेकिन दीपक जलाने के बाद। जब आप नाम कह लें तो नाम को कहने के बाद आपकी जो भी प्रार्थना है, स्वास्थ्य की है, जीवन की है, मानसिक है, जो भी प्रार्थना है वो नामों को कहने के बाद आपको कहनी चाहिए। आपकी जो पूजा है, आपकी जो प्रार्थना है वो संपूर्ण होगी। आपको केवल सुबह शाम देवी के 32 नाम आराम से चैन से बैठ करके शुद्ध रूप से बोलने हैं और प्रार्थना करनी है। आपकी पूजा इतना करने मात्र से ही पूर्ण हो जाएगी, संपूर्ण हो जाएगी। अब आपको बताते हैं कि देवी के वो 32 चमत्कारी नाम कौन से हैं। कागज कलम उठाइए और देवी के चमत्कारी 32 नाम लिखना शुरू करिए। लिखिए, नाम है दुर्गा, दुर्गति शमनी, दुर्गाद विनिवारिणी, दुर्ग मच्छेदनी, दुर्ग साधिनी। इसके बाद दुर्गनाशिनी, दुर्गतोद्धारिणी, दुर्ग निहंत्री, दुर्गमापहा, दुर्गम ज्ञानदा, दुर्ग दैत्य लोक दवानला। नाम बिल्कुल स्पष्ट बोलेंगे, दुर्ग दैत्य लोक दवानला, दुर्गमा, दुर्गमा लोका, दुर्गमात्म स्वरूपिणी।
दुर्गमार्ग प्रदा, दुर्गम विद्या, दुर्गमाश्रिता, दुर्गम ज्ञान संस्थाना, दुर्गम ध्यान भासिनी, दुर्गमोहा, दुर्गमगा, दुर्गमार्थ स्वरूपिणी, दुर्गमासुर संहत्री, दुर्गमायुध धारिणी, दुर्गमता, दुर्गम्या, दुर्गमेश्वरी, दुर्ग भीमा, दुर्गमो, दुर्ग तारिणी। ये देवी के बत्तीस नाम हैं।